बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है properties of the normal distribution, जिसमें हम साथ ही साथ प्रूव करेंगे और बताएंगे कि हमारे पास प्रॉपर्टी ऑफ normal distribution क्या है। First property, we have the 11 properties हैं ऑफ द normal distribution और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, क्योंकि ये प्रॉपर्टीज़ जो हैं अक्सर आपसे एग्जाम्स में प्रूफ के तौर पे भी पूछ ली जाती हैं, जो कि मैं अभी करा रही हूँ। अब स्टूडेंट, फर्स्ट प्रॉपर्टी हमारे पास क्या है? The function f x, the function, the function fx defining normal distribution is a proper probability density function, PDF, probability density function, that is we can say fx is greater than or is equals to 0 and total area and area, area under the curve, under the normal curve, normal curve is unity. अच्छा स्टूडेंट, हम जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट हम कहते हैं कि प्रॉपर्टी है वो हमारे पास क्या है? Probability density function. हमने ये तो बता दिया था कि जो probability density function होता है वो हमारे पास क्या होता है, वन की इक्वल होता है, बट अब उसको हम साथ में प्रूव करेंगे कि वो कैसे वन की इक्वल होता है। इसमें जो मैंने आपको स्टेटमेंट दी उसमें बता रही हूँ, the function of the f x defining normal distribution is the proper probability density function, जो कि हमारे पास क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन और इज इक्वल्स टू जीरो के होना चाहिए, and area under the normal curve is unity. Area under the normal curve is unity. इसको हम कैसे कहते हैं? देखिए, area under the normal curve, limits हमारे पास गिवन है। हम कहते हैं जो हमारे पास फंक्शन का area under the normal curve है ना, वो इज इक्वल्स टू यूनिटी होना चाहिए, और यही चीज़ हम प्रूव करने लगे। अब स्टूडेंट, आपको पता है कि आपके जो पास जो फंक्शन होता है normal का, वो आप लिख लें। हमारे पास क्या होता है, minus infinity plus positive infinity and one. ये फंक्शन लिख रही हूँ ऑफ द normal distribution जो मेरे पास है, one by two x minus mu sigma whole square and d x. अब मैं कहती हूँ कि मैं लेट कर लेती हूँ कि मेरे पास जो z है वो क्या है, x minus mu and sigma है। देन मेरे पास अगर मैं इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करती हूँ, z sigma x minus mu, अब मुझे इनका लेना है डेरिवेशन, तो मेरे पास सिग्मा कांस्टेंट है डी जी में, एंड ये तो ये तो ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि कांस्टेंट का अगर आप डेरिवेशन लेते हो तो वो ज़ीरो की इक्वल होता है, तो यहाँ रह जाएगा डी एक्स। अब मैंने स्टूडेंट सॉल्व करना है क्वेश्चन। देखिए, मैंने अगर सिर्फ और सिर्फ यहाँ डी जी लेने हैं, डी जी को लिखना है, तो मेरे पास जो डी जी होता है उसमें क्या होगा, डी एक्स एंड सिग्मा यहाँ आ जाएगा, ठीक है। अब मैं इसको आपको बयान करके बताती हूँ कि हमने इसको सॉल्व कैसे करना है और ये सारा कुछ कैसे होगा। अब मैं सिर्फ और सिर्फ वैल्यूज़ पुट कर रही हूँ, बाकी फंक्शन मेरे पास वही रहेगा। मेरे पास फंक्शन क्या है, देखिए सिग्मा जो मेरे पास है वो मैं क्या लिख दूँगी, sigma two pi ई माइनस ये किसकी इक्वल है, सारा z की इक्वल है, तो z square divided by two and d x की जगह मैं क्या लिख सकती हूँ, सिग्मा डी जी। देखिए मैंने डी एक्स की जगह क्या लिख दिया, सिग्मा डी जी। अब देखिए सिग्मा सिग्मा से कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। मेरे पास जो under under root two pi है ये कांस्टेंट है, तो मैं इसको बाहर ले लेती हूँ, under root two pi minus infinity to positive infinity, क्या रह जाएगा, E z square two and d z. अब स्टूडेंट यहाँ मेरे पास जो मैं कहती हूँ कि लेट कर लेती हूँ कि मुझे इसको शॉर्ट करना है, ये चीज़ जो है इसको लेट करती हूँ कि जो z square divide by two है, मैं क्या लिखती हूँ कि let z square divided by two is equals to y कर लेती हूँ, मैं सपोज कर ली हूँ। अब देखिए मैं इसका डेरिवेशन लूँगी तो मेरे पास क्या आ जाएगा, पावर पावर पहले आ जाएगी, क्या आ जाएगा two z and d z and d y and two भी हमारे पास क्या है रिमेनिंग रहता है। अब देखिए मैंने टू टू से कैंसिल आउट कर दिया। अब मेरे पास डी जी जो है वो किसकी इक्वल आ जाएगा, d y and divided by z, क्योंकि मुझे सिर्फ डी जी चाहिए तो मैं जेड को नीचे ले जाऊंगी। अब जो जी की वैल्यू है वो किसकी इक्वल है, देखिए आपके पास जो जी की वैल्यू है अगर मैं यहाँ ले लूँ स्क्वायर और इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करूँ, इनका अंडर रूट लूँगी तो जी मेरे पास आ जाएगा और यहाँ क्या आ जाएगा टू वाई। अब टू वाई मैं इसकी जगह लिख सकती हूँ कि d z is equals to d y and under root two y. यहाँ तक आपको समझ आ गई कि मैंने सपोज किया है, फिर उनकी सिंपल डेरिवेशन ली है, जहाँ मेरे पास z आ रहा था वहाँ मैंने z की वैल्यू इस जो मैंने फंक्शन जहाँ सपोज किया वहाँ से निकाल के लिख दी है। अब स्टूडेंट मेरे पास जो ये वैल्यूज़ हैं इनमें मैं पुट करती हूँ, जब मैं पुट करूँगी तो मेरे पास क्या आ जाएगा, यहाँ मेरे पास आएगा under root two pi and आ जाएगा जो मेरे पास वैल्यूज़ आ जाएगी minus infinity to positive infinity e minus y d y and under root two y. ये सिर्फ और सिर्फ मैंने क्या की है, पुटिंग है। अच्छा स्टूडेंट जब मैं आ, अपनी आ, चेंज करती हूँ ये पावर को, ठीक है, मैंने क्योंकि माइनस इन्फिनिटी नहीं लेनी, मैं लेना चाह रही हूँ ज़ीरो टू पॉजिटिव इन्फिनिटी, तो मेरे पास क्या होगा, टू से मल्टीप्लाई होगा, तो मैं टू से मल्टीप्लाई करके अपनी जो पावर है उसको चेंज कर देती हूँ। मेरे पास क्या है, ज़ीरो टू इन्फिनिटी आ जाएगा and e minus y d y and देखें यहाँ जो मेरे पास अंडर रूट टू है मैं इसको बाहर ले आती हूँ क्योंकि वो मेरे पास कांस्टेंट है, तो मैं इसको बाहर ले आई हूँ अंडर रूट टू को, बाकी मेरे पास रह गया है अंडर रूट, नीचे रह गया है अंडर रूट वाई। अब y की पावर मेरे पास क्या है वन बाई टू, अगर मैं उसको ऊपर वाली साइड लेके जाऊंगी तो मेरे पास क्या आ जाएगा, ये two under root two multiply by two and pi and then zero to infinity e minus y, y की पावर हो जाएगी minus one by two and d y, क्योंकि मैं इसको ऊपर ले गई हूँ। देखिए इसकी पावर थी y minus one by two, अगर मैं इसको ऊपर लेके जाऊंगी, इन्वर्स लेके जाऊंगी तो वो क्या हो जाएगी माइनस वन बाई टू हो जाएगी। तो यहाँ तक I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। अब स्टूडेंट इसको मैं रेज करके मैं आगे लिख लेती हूँ क्योंकि मेरे पास जगह ज़रा कम है।
अच्छा, अब मेरे पास स्टूडेंट ये, ये टर्म आ गई है, मेरे पास क्या टर्म आ गई, टू। अब टू टू से cancel, under root under root two, तो वही टू आ जाएगा, एंड यहाँ क्या आ जाएगा, पाई, ठीक है। एंड मेरे पास और क्या है, zero to infinity and e minus y, y minus one by two and d y. अब देखिए ये तो कैंसिल आउट हो गया, बाकी रह गया है वन अंडर रूट पाई। ये जो, अ, हमारे पास टर्म आई है ना, ये इक्वल होता है गैमा वन बाई टू, ठीक है, दिस कॉल गैमा। अब देखिए गैमा वन बाई टू जो इक्वल होता है वो होता है अंडर रूट पाई के इक्वल, तो मैंने अंडर रूट पाई लिख दिया, कैंसिल आउट हो गया is equals to one. So that property जो हम कह रहे थे कि the function f x defining normal distribution is a proper probability density function, that is F x जो है वो फंक्शन हमारे पास जीरो या ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, जो कि मैंने लिमिट भी पुट किया, जीरो से स्टार्ट होता है या ग्रेटर देन जीरो होता है, and area under the curve is unity, तो वो हमारे पास area under the curve is unity जो है वो हमारे पास ट्रू हो गया है, ये हमने एक्सप्लेन कर लिया। तो ये हमारे पास फर्स्ट प्रॉपर्टी थी ऑफ the normal distribution. इसी तरह सेकेंड प्रॉपर्टी हम, अ, एक्सप्लेन करते हैं कि हमारे पास सेकेंड प्रॉपर्टी क्या आ रही है। ये फर्स्ट प्रॉपर्टी और प्रूफ। स्टूडेंट अक्सर ऐसा होता है कि आपसे प्रॉपर्टीज़ नहीं पूछे जाता, बल्कि आपको कहा जाता है कि जी आप प्रूफ करें ऑफ द normal distribution, जिसमें आप एक्सप्लेन करेंगे area under the curve is unity, तो फिर आपने ये प्रूफ साथ करना है, क्योंकि अक्सर आपको सेपरेट एग्जाम्स में प्रूफ दे दी जाते हैं, आपको ये फुल प्रॉपर्टी सॉल्व करने के लिए नहीं दी जाती हैं, और अक्सर फुल भी कह दिया जाता है तब भी आपने विद प्रूफ ही करनी होती है, मार्किंग चेक करके, अगर मार्किंग ज़्यादा तो आप विद प्रूफ ही करोगे। अब हमारे पास सेकेंड प्रॉपर्टी हमारे पास होती है कि the mean and variance, the mean and variance of normal distribution are mu and sigma square. अब ये भी हमारे पास प्रूफ की बात आ गई, जो आपके पास मीन है वो म्यू आएगा, जो वेरिएंस है वो सिग्मा स्क्वायर आएगा। नाउ वी कैन प्रूफ कि हम इसको कैसे कर सकते हैं, तो वो मैं आपको करके बताती हूँ। देखिए हम कह रहे हैं कि हमारे पास जो म्यू है, अ, expectations of x for the किसके लिए, normal distribution के लिए, एक्स एंड एफ एक्स, जो हम पीछे भी करते आए, हमने, अ, जितने भी फंक्शंस हमने डिस्क्राइब किए हैं बाइनोमियल, हाइपर, पाइजन में, उनमें हमने यही बताया कि जो एक्सपेक्टेशंस ऑफ एक्स होता है वो एक्स एफ एक्स होता है। तो यहाँ तक तो आपको पता है। अब स्टूडेंट हमने इसको सॉल्व करना है, फंक्शन आपको पता है, ठीक है, फंक्शन हमारे पास ये हमारे पास क्या होता है, कांस्टेंट होता है, तभी मैं इसे पहले से बाहर ले रही हूँ। Minus infinity, positive infinity and क्या आ जाएगा x e minus one by two x minus mu sigma whole square d x. अब स्टूडेंट मैं अगेन आपको इसमें सिर्फ लेट करवा रही हूँ, बाकी मैं फिर, अ, डायरेक्ट लिख दूंगी क्योंकि आपको इन, अ, में समझ आ जाएगी कि हम किस चीज़ को लेट कर रहे हैं। सपोज करते हैं z is equals to x minus mu and sigma, यहाँ तक आपको समझ, अब जिस तरह हमने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन पिछले प्रूफ में किया था, कैसे z sigma x minus mu, तो हमारे पास क्या आ गया था sigma d z and d x, जो कि मैं अभी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ पीछे वाले क्वेश्चन में जो हमने area under the curve is unity में पढ़ा। अब स्टूडेंट हमारे पास यहाँ आ गया है ये चीज़ वैल्यू, ये वैल्यू आ गया। देन हमारे पास क्या आ गया x minus infinity positive infinity, आप साथ लिखते जाना।
Minus z square divide by two sigma d z. अब देखें सिग्मा सिग्मा से कैंसिल आउट, रिमेनिंग टर्म हमारे पास रह गया two pi minus infinity to positive infinity. अब स्टूडेंट हमारे पास ई माइनस अब जो ये एक्स है ना, एक्स की जगह क्योंकि फंक्शन हमारा फुल हमने कन्वर्ट कर दिया है इन द z में, ठीक है, कि हमारे पास जो वैल्यू कन्वर्ट हो गई है वो z में आ गई, देन एक्स की वैल्यूज़ तो इधर बनती नहीं है, ठीक है। जे देखें यहाँ हमारे पास जितनी भी वैल्यूज़ थी हमने इसमें क्या लिखा था कि जो हमारे पास वैल्यूज़ हैं एक्स की वो हम, अब स्टूडेंट इसमें हमारे पास क्या आगे है कि ये दो वैल्यूज़ आ गई, इसको हम कहते हैं कि second integer being as odd number is equals to zero है, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा इक्वल टू ज़ीरो। अब इसको हमने एक्सप्लेन करना है कि यहाँ हमारे पास minus infinity and positive infinity, जब भी हम लिमिट चेंज करेंगे स्टूडेंट आप टू से मल्टीप्लाई करो आपकी जो लिमिट है वो चेंज हो जाएगी, तो हमारे पास क्या आ जाएगा zero and positive infinity e minus z square divided by two and d z. अब स्टूडेंट आप यहाँ लेट कर रहे हो, वही हम सेम के लेट हम करते हैं कि हमारे पास क्या है z square divided by two is equals to y, और आपने इसी तरह सेम अगर इनकी इंटीग्रेशन लोगे तो two z and d z, जिसमें टू आपके पास कांस्टेंट डी वाई, तो ये देखिए टू टू से कैंसिल आउट, तो ये हमारे पास रह जाएगा। आपको सिर्फ चाहिए वैल्यू डी जी की, डी जी की जब आपको वैल्यू चाहिए तो आप d y divided by z, अब z की वैल्यू आप कैसे फाइंड कर सकते हो, यहाँ से देखिए हम ऐसे फाइंड कर सकते हैं कि हम कहते हैं कि z square and two y, अगर इसका हम ले लें अंडर रूट तो आपके पास टू वाई आ जाएगा। तो यहाँ मैं लिख देती हूँ d z is equals to d y and under root two y. आप सेम यही चीज़ जहाँ आपने सिर्फ पुटिंग करनी है, जब पुटिंग करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा two multiply by two and pi zero and infinity e minus y y minus one by two and d y. मैंने यहाँ क्या किया, ये जो अंडर रूट टू था ये मैं बाहर ले आई हूँ, बाकी अंडर रूट वाई जो था मेरे पास पॉजिटिव, क्योंकि अगर आपके पास ऐसे था ना अंडर रूट वाई, इसकी वैल्यू क्या है, y जो है वो is equals to one one by two है वैल्यू। आप इसको ऊपर लेके जाओगे तो ये माइनस वन बाई टू में चेंज होगा, जो कि मैंने लिख दिया। अब ये इससे कैंसिल हो गया, अब रिमेनिंग हमारे पास रह गया है pi and zero and infinity e minus y y minus one by two and d y. अब आपको पता है कि स्टूडेंट ये जो आपके पास टर्म इक्वल होती है वो गैमा वन बाई टू, और गैमा वन बाई टू किसकी इक्वल होता है अंडर रूट पाई के, तो आप इसको क्या लिख लोगे अंडर रूट पाई। तो ये जब कैंसिल आउट होगा इज इक्वल्स टू हमारे पास क्या रह जाएगा, ऊपर म्यू भी था, ये हमारे पास म्यू जो है वो रिमेनिंग रह जाएगा। तो हमने जो कहा था कि हमारे पास मीन ऑफ द प्रॉपर्टी में जो पढ़ा था कि mean mean of the normal distribution is mu, तो वो हमारे पास प्रूफ हो जाता है। इसी तरह अब हम फाइंड करेंगे for the term of the variance. Variance के लिए हम कैसे टर्म इसको फाइंड करेंगे वो मैं आपको करके बता देती हूँ कि हमने वेरिएंस के लिए कैसे फाइंड करना है।
अब स्टूडेंट देखिए, जब भी आप वेरिएंस की बात कर रहे हो तो आप वेरिएंस, क्योंकि हमने पीछे भी बाइनोमियल में या जितनी भी distribution पढ़ी है उनमें हमने यही एक्सप्लेन किया था कि ये जो फार्मूला है ये सेम रहता है फॉर द वेरिएंस। अब सिर्फ फंक्शन चेंज होता है, minus infinity to positive infinity x minus mu whole square f x and d x, ये आपके पास आ गया। अब स्टूडेंट आपने कैसे लिखना है कि one under root two pi minus infinity positive infinity x minus mu square e minus one by two x minus mu and sigma whole square d x. इधर तो आप z पुट कर लोगे, ठीक है, लेकिन यहाँ हम क्या पुट करेंगे, देखें स्टूडेंट मैंने आपको बोला था कि z है x माइनस म्यू सिग्मा के इक्वल। अगर आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करो आपके पास आ जाएगा x minus mu, x minus mu हमें गिवन है तो हम इसकी जगह क्या पुट कर देंगे, z एंड सिग्मा। तो मैं कैसे करूँगी, one by two pi and हमारे पास क्या आ जाएगा यहाँ, z square sigma square and e minus z square two and z and sorry sigma and d z, and यहाँ भी हमारे पास क्या सिग्मा। अब ये सिग्मा इस सिग्मे से कैंसिल हो जाएगा, सिग्मा स्क्वायर जो है ये हमारे पास कांस्टेंट है, इसको हम बाहर ले आते हैं, बाकी हमारे पास टू पाई एंड हमारे पास वही minus infinity positive infinity and क्या रह जाएगा हमारे पास z square and e minus z square divided by two and d z. अब सेम स्टूडेंट आपने जैसे लेट किया था कि आपकी वैल्यूज़ क्या आ रही थी वो आपने लेट करके इनको लिखना है, तो आपके पास जो वैल्यूज़ आ जाएंगी ना वो आपके पास वही कैंसिल आउट होके सिग्मा स्क्वायर आ जाएगी। जैसे आपने म्यू के लिए सॉल्व किया था ना, या आगे सेम प्रोसेस आपने सॉल्व करना है सिग्मा स्क्वायर के लिए। तो जो आपकी प्रॉपर्टी में आपको कहा जा रहा था कि the mean and variance of the normal distribution is the mu and sigma square, तो वो आके यहाँ ट्रू हो जाता है। इसी तरह नेक्स्ट थर्ड प्रॉपर्टी हमारे पास क्या है स्टूडेंट, हम थर्ड प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन कर लेते हैं कि हमारे पास, अच्छा स्टूडेंट ये जो मीडियन एंड मीन डेविएशन के जितने भी प्रूफ है ना, ये मैं इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियोस में आपको एक्सप्लेन करूंगी। अब हम कहते हैं median, median and mode, median and mode of normal distribution, of normal distribution are each equal, equal to mu. And ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अक्सर आपको ये प्रूफ के लिए दे दिया जाता है कि mean and mode are normal distribution each equals to mu है, तो वो भी आपने एक्सप्लेन करना पड़ता है। तो ये भी आपके पास मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसका प्रूफ स्टूडेंट मैं आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस में कराऊंगी। अब हमारे पास जो फिफ्थ प्रॉपर्टी है वो क्या आ जाती है। फिफ्थ प्रॉपर्टी में जी हम कहते हैं fourth sorry fourth mean deviation of normal distribution, mean deviation of normal distribution, इसका प्रूफ भी स्टूडेंट इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियोस में अवेलेबल होगा। इज़ अप्रॉक्सीमेटली, क्योंकि अक्सर जो आपके प्रूफ हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है फॉर द normal distribution से रिलेटेड जितने भी हैं कि ये एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा आते हैं और एज अ प्रूफ आपको दिए जाते हैं। तो mean deviation of normal distribution is approximately four by five. तो ये हमारे पास क्या होता है कि हम इनको कहते हैं कि अप्रॉक्सीमेटली फोर बाय फाइव सिग्मा के इक्वल आएंगे और ये प्रूफ मैं इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियोस में जो है अपलोड कर दूंगी, वो आपने देखना है। अच्छा, फिफ्थ हमारे पास है द पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन जो होते हैं, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन, ये property of the normal distribution है। Point of inflection which are, which are equidistance from mean, from mean, ये हमारे पास क्या आ जाएंगे कि अगर आप point two point of inflection देख लो तो वो हमारे पास ये पॉइंट आ जाएंगे जो मैं लिख रही हूँ टू पाई ई। और इंशाल्लाह इसका प्रूफ भी जो है मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में ये सारे प्रूफ जो रह गए हैं ये इकट्ठे करवा दूंगी ताकि हमारे पास वीडियोस जो है इजीली हम समझ जाएँ। अगर मैंने इकट्ठे अभी करा दी तो आपके लिए समझने के लिए मुश्किल हो जाएंगे। देन नेक्स्ट सिक्स जो हमारे पास है, हम कहते हैं कि normal distribution odd order movements about the mean are all zero हैं। हमारे पास जो ऑड ऑर्डर मूवमेंट्स जो हैं, odd order movements about the mean, about the mean are all zero, ये किसके इक्वल हैं? ज़ीरो के इक्वल हैं। तो इसका जो प्रूफ है वो भी इंशाल्लाह मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में ही कराऊंगी। अब नेक्स्ट हमारे पास सेवन जो प्रॉपर्टी है स्टूडेंट वो हमारे पास क्या है उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। सेवन्थ प्रॉपर्टी हम कहते हैं कि हमारे पास इफ़ एक्स जो है वो एन एंड म्यू रखता है, ठीक है, वेरिएबल है जिसपे हमारे पास two parameters N, N and mu, अगर हमारे पास एंड इफ़, एंड इफ़ हमारे पास y is equals to a plus b x हो, देन y इज़ हमारे पास क्या आ जाएगा normal distribution में a plus b mu and b square and sigma square. ये भी प्रूफ इंशाल्लाह मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में आपको सब प्रूफ अवेलेबल होंगे। फिर हम कहते हैं the sum of independent normal variable is a normal variable. अब इसको आप देखें, the sum of independent normal variable is a normal variable. कैसे कि हमारे पास अगर टू normal वेरिएबल का सम किया जाए तो वो भी हमारे पास क्या आता है, normal वेरिएबल ही आता है। ये हमारे पास क्या है, एट प्रॉपर्टी है। इसी तरह नाइन प्रॉपर्टी हम कहते हैं area under the curve remain in certain fix proportion. Area under the curve जो है, area under the curve remain fixed proportion, remain fixed प्रोपोर्शंस। अब वो प्रोपोर्शंस मैं बता देती हूँ कि आपके पास हमेशा वो फिक्स रहेंगे। अगर हम म्यू प्लस माइनस सिग्मा ले रहे हो तो वो विल रिमेन 68.26% ही रहेगा। अगर mu plus minus two sigma ले रहे हो तो वो आपके पास 95.44% ही रहेगा। अगर आप mu plus minus three sigma ले रहे हो तो वो आपके पास 99.73% रहेगा। और ये जो प्रोपोर्शन है ये आपके पास क्या रहता है, फिक्स्ड रहता है इन the normal distribution में, ये लिमिट फिक्स रहेगी। इसको हम कैसे कहते हैं कि area under the normal curve remain in certain fix proportion within specified number of standard deviation on either side of mu, कि म्यू प्लस माइनस सिग्मा आपके पास 68.26 है, म्यू प्लस 2 सिग्मा 95.44 है, म्यू प्लस 3 सिग्मा 99.73 और ये फिक्स ही रहते हैं। सेकेंड लास्ट हमारे पास है the quartile deviation is found. अब क्वार्टाइल डेविएशन आपने कैसे फाउंड करते हो इन द normal distribution? सिर्फ फार्मूला वही होता है, हमारी लिमिट चेंज हो जाती है क्योंकि हमें टू क्वार्टाइल्स फाइंड करने होते हैं। यहाँ से जब आप टू क्वार्टाइल्स फाइंड करते हो तो जो आपके पास क्वार्टाइल्स आएंगे ना वो हमारे पास क्या होंगे, वो जी हमारे पास क्वार्टाइल्स होंगे, क्यू वन जो होगा वो इज इक्वल्स टू होगा mu minus zero point six seven four five sigma and Q three हमारे पास होगा mu plus zero point six seven four five sigma, जिसमें हम कहते हैं कि हमारे पास क्यू एंड सिग्मा जो है वो zero point six seven four five है, तो क्यू जो हम फाइंड करते हैं वो zero point six seven four five sigma के लिहाज से यहाँ हम सॉल्व कर रहे हैं। अब लास्ट वन जो आपके पास मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अलेवेंथ प्रॉपर्टी मैं आपको लिखवा देती हूँ। हम कहते हैं कि the normal curve approaches but never never really touches the horizontal x axis on the either side of the mean towards plus and minus infinity, that is the curve is asymptotic, that is plus, uh, x is equals to plus minus infinity. जो आपका कर्व है that is never touches x axis in minus infinity and positive infinity, वो कभी भी इसको टच नहीं करता है। एसिम्प्टोटिक आप कह सकते हो कि हॉरिजॉन्टल एक्सिस होता है। The normal curve approaches but never touches the x axis on the either side of mean towards plus and minus infinity, that is the curve is asymptotic to the horizontal x axis, x is equals to plus minus, uh, infinity. Student, it's a property of the arithmetic mean, but जो proof रह गए हैं मीन डेविएशन के और जो दो तीन मैंने आपको बताए हैं वो इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियोस में अपलोड करूँगी, वो आप ज़रूर देखिएगा। अगर इनमें भी आपको कोई कन्फ्यूजन है, आपको समझ नहीं आ रहा तो आप मुझसे ज़रूर पूछिएगा, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।